हेलो एवरिवान यह यूपीएसी हिंदी का नया इनिशेटिव है मेंस 2022 के लिए जो कंपलसरी हिंदी का पेपर होता है जो आपको पहले ही दिन आपके मेंस शिडियूल में दिया जाएगा देड़ स्माक्स का कंपलसरी पेपर यह उसके बारे में वीडियो है यह उसका इंट्रोडक्टरी वीडियो है- यहां पर हम बात करेंगे कि उस पेपर का पैटर्न क्या है उसका- इक सलबस क्या है आपको उसके पढ़ना है कैसे पढ़ना है और कहां से पढ़ना है तो हम अपने GS के पेपर में इतना बिजी हो जाते हैं और अपने अपने अप्शनल के एक्जाम को कवर करने के लिए इतना बिजी हो जाते हैं कि हम अपने जो essay के हैं या हिंदी का जो examination है जो scoring है जहां पर बहुत लोग अच्छे marks score करके अपनी rank improve करते हैं कुछ selection ensure करते हैं वो पीछे रह जाता है तो यह paper हमारा 1500 marks का है सबसे best बात है कि इसमें कोई scaling नहीं है तो आप सारे जो कि किसी भी माध्यम से यह paper लिख रहे है मेंस का या फिर जो भी किसी भी background से है वो चाहिए science background से है या humanities background से हैं आप सब एक ही platform पे हैं बहुत सारे students जो हिंदी में अच्छे होते हैं या जिनकी strategy अच्छी होती है वो यहां पे बहुत ज़्यादा marks score करके एक edge बना लेते हैं GS में आप सब लगभग अच्छा score करते हैं आप सब बहुत पढ़ाई करते हैं तो एक अच्छा score और एक average score लगभग सबका होता है आप अपने optional में काम करिए उसमें आपको जह है जादा से जादा marks जो भी उसके maximum marks है वो आप मिलते हैं तो आप उसमें बहुत अच्छा हैज बना लेते हैं लेकिन यहां पर इस paper की बात करना जा रहे हैं जो कि आपके first day पर होगा आपका सामान हिंदी का paper इसमें English medium वाले students के लिए यहां पर जहें थोड़ा सा दिक्कत होती है क्योंकि एक तो उनको Hindi लिखने में बहुत लोगों को परेशान ही होती है उनकी कहीं कहीं पर कुछ व्याकरण की error आती है कहीं पर कुछ spelling की error आती है जो कि Hindi माध्यम से जो paper लिखते हैं या जो उसमें पढ़ते हैं उनमें यह समस्याइं कम देखने को आती हैं तो यह हमने course design इसी तरह किया है कि आप सभी को एक आसान तरीके से यह बताया जा सके कि कम से कम समय देकर इस paper में आप कितना अच्छा score कर लीजे ताकि आपको बागी सारे paper में समय देने पर भी जो है आपको इसका score अच्छा मिले मैक्सिमम ली हम बात करें तो इसमें हमें जो अच्छा score माना जाता है वो 90 से 115 तक लोगों के आए हैं जो मैंने जिन से बात की है मैं जिनके touch में हूई हम मेरे खुद के जैसे रहे तो 90 से लेकर 115 के बीच में अच्छा score माना जाता है और फिर वो आपको आपके paper और बाकी चीज़ों में बहुत help करता है तो हमें ये ध्यान देना है और कोशिश करनी है कि हमें इतना तो score अपना लाना है इसमें एक अच्छी चीज यह है कि इसमें कोई scaling नहीं है आप जितना अच्छा लिखेंगे आपको उतने marks मिल जाएंगे आपके किसी particular background से होने पर इसमें कुछ modulation होगा नहीं तो ये एक अच्छी चीज है आप maximumly 100, 100 to अच्छा score कर सकते हैं और समय भी उसमें जो है ना कम आपको देना पड़ेगा 112 ऐसे बहुत अच्छा score कर सकते हैं तो आपके पस क्योंकि बहुत सारी चीजें पढ़ने को हैं आपका GS है आपके optional का subject है तो हम कोशिश करेंगे कि हम जादा से जादा चीजें इसी कोर्स में यहीं पर इनी वीडियो में cover कर लें ताकि आप इनको देखकर एक अच्छा score बना सकें एक अच्छी strategy और अच्छा pattern समझ के तयारी कर सकें ताकि आप बाकी चीजों में भी जो है आराम से ध्यान दें यह initiative भी शुरू हुआ है ताकि आप जल से जल इसे cover कर ले और अपनी सारी जो भी notes making करनी है या जो भी reading करनी है वो पार्ट शुरू कर दें ताकि बाद में paper के आने वक्त आप panic ना हूँ या यह ना लगे कि आरे इसमें कुछ कमी रह गई है क्योंकि यह paper पहले दिन ही होगा और मेरी समझ से अगर पहले दिन paper बहुत अच्छा आप लिखके आते हैं तो उससे na confidence बढ़ जाता है तो आप आगे तो फिर अच्छा करे हैं तो यह चीजें हैं जो आपको benefit करेंगी यह सब थोड़ा थोड़ा ध्यान देने वाली चीजें हैं तो हम आगे देखते हैं कि कोर्स कैसे हम करेंगे सबसे पहले यह हम आयोग में जिस तरह से इस पूरे paper का syllabus दिया हुआ है हम उस पर बात करते हैं यह paper 500 marks का है तीन घंट के लिए होता है बहुत लोग क्या गरते हैं इसको जल्दी जल्दी से लिखके बैठ जाते हैं और छुट छुटी गलतियां कर देते हैं जहांपन माक्स कर जाते हैं तो हम इन सब बातों का भी ध्यान रखेंगे कि अगर हमें तेन घंटे दिया गया है तो वह बस ऐसे ही नह प्रिश्ण को तरीके से अच्छे से पढ़कर समझ कर उसका जवाब लिखेंगे तो आप इसमें बहतर परफॉर्म कर पाएंगे इसमें दिये हुए जो सेलबस है जैसा कि हमने बात की वह आयो की साइट पर जो है उनकी notification में ऐसे लिया हुआ है ये 9 points है उन्होंने तो खेर इसको ABCD करके डाल रखा है पर मैंने सारे elaborate कर दिये हैं ताकि आपको अलग से सही समझ वाए है आप इसका screenshot ले लिजए या पढ़ते समय यहां से ही ध्यान दिज़ेगा कि सबसे पहले तो हमारे पास दो गध हम अपने पढ़ते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि हमें इस जगह पर जादा ध्यान देना है इस section के हमें जादा practice करनी है तो हम कम से कम समय में और strategically और very smartly हम अपने जो है इस course को complete कर सके और maximum marks गेन कर सके यह syllabus को ना ऐसे ही design किया गया है जिससे आपकी Hindi भाशा में एक जाजा सके है देखिए आप syllabus को देखेंगे तो इसमें आपको शब्द कोश आपका कैसा है वो भी चेक किया जा रहा है पत्र लिखवाया जाता है क्योंकि आपको सरकारी भाग में काम करना है और वहाँ पर एक शैली होती है कारी की जिसमें आप पत्रा चार करते हैं आप ब हिंदी भाषी प्रदेश में काम करना है जहां पर जादा काम हिंदी भाषा में ही होता है आपको जिन लोगों से रोज मरा में बातचीत करनी है वो भी जादा तर हिंदी ही बोलने वाले आपको मिलेंगे तो यह पेपर इंपोर्टेंट है उस उद्देश से भी कि आपको भ तूह यहाँ पर पड़ कर और समझ के वहाँ पर एक छा उध्तर लिखना होता है सब्सक्राइब छोट know, यहाँ स्क्राइब और मुस्क्राइब करbahn। बावट सबस्क्राइब नहीं हो जोग कि वहाँ आप कोशिश करें कि आ nut sounds ख जरे सिधूनिके सेट करते हैं कुछ हम यहाँ पर आने वाले वीडियो में भी solve करेंगे कैसे answer लिखा जाता है और किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इस पर भी बात करेंगे यह दूसरा जो पार्ट है संशे पर यह passage में ही पूछा जाता है यह इंग्लिश में प्रेसी राइटिंग जिसे कहते हैं यह वो है जिसमें आपको उस पूरे अवतरन का एक मूल भाव समझते हुए जादा उसमें कुछ भी जादा नहीं बिल्कुल परिवर्तन ना करते हुए उसके मूल भाव पर आपको उसका एकतिहाई शब्दों में लिखना होता है संशेपड उसके बाद हमें पत्र लिखने के लिए आता है जिसमें की जो है सरकारी, अर्ध सरकारी, तार लिखन, कार्याले आदेश, सूचना, परिपत्र इस प्रकार के पत्र आते हैं जो की अभी भी डिपार्टमेंट में जो विबिन कार्याले हैं वहाँ पर इस्तमाल होते हैं दो कार्याला के बीच में बातचीत के जरिये बनता है परिपत्र होता है कि एक जगह से कई डिपार्टमेंट में आपने कोई सूच न भीजनी है तो ये सब जरूरी है और ये आपके काम का हिस्सा भी है शायद इसलिए आयोग दे बहुत समझदारी दिखाते हुए ये सारी चीज़े आपके सिलबस में डाली है उसके बाद जैसे ये कि ये शब्द ग्यान की बात आती है तो हमने बात की कि क्योंकि आप हिंदी भाषी प्रदेश में काम करेंगे आपको शब्दों का ग्यान होना चाहिए है यही उमीद की जाती है तो इसमें आपका जो सेक्शन है इन दोनों सेक्शन के बाद वो आता है जहां पर उपसर्ग और प्रत्य का प्रयोग ऐसे प्रशनाते हैं विलोम शब्द की बात आती है विलोम शब्द जो है आते हैं आपको 10 मार्क्स के 10 शब्द होते हैं वाक्यांच के लिए एक शब्द वर्तनी को शुद्ध करने के लिए भी आता है उसके बाद जो सबसे important topic है वो यह है लोकवित्नी और मुहावरे यह topic इसलिए important है क्योंकि यह रखता है 30 marks का weightage बहुत important है यह और इसको समझना भी बहुत जरूरी है क्योंकि आपको सिर्फ इसका अर्थ ही नहीं लिखना है आपको इस पर एक पूरा-पूरा वाक्य बनाना होता है अब हम ध्यान देंगे कि हमें इस पूरे syllabus को तो पढ़ना ही है आप देखें कि काफी काफी अच्छे से जो है और संशिप्ट में यह syllabus डिजाइन किया गया है तो आपको ऐसा नहीं है कि बहुत अंधा दून बस पढ़ते जाना है एक तरीके से स्ट्राटेजी के तेयत आप पढ़ेंगे तो आप कम समय में जादा स्कोर करने की शमता इसमें रखेंगे लेकिन फिर भी इसमें भी अगर पूछा जाए तो हमें सबसे जादा फोकस कहां करना है वो है गद्यांच पे उसके बाद पत्र और उसके बाद मुहावरे गद्या एर को और टरीके से मांज भाइख रखेंगे होते हैं एंसेमी फिर यहां मतलब जादा मांजी करेंगे लाग में और आगे आनेवाले वीडियो्राइद आप खुद लिखें धिbb्यान रखना है और हम अच्छτα परफॉर्म कर पाएंगे श्यक्राइब ए उसके बाद आता है पत्र, जब हम पत्र की बात करते हैं, तो पत्र कई प्रकार के हैं, हमने देखा इसमें, जिसमें कि सरकारी, अर्ध सरकारी, उसके बाद कारयाल आदेश, तार लेकर, तार लेकर नब पूछते नहीं हैं, लेकिन अभी सिल्बस में मेंशन हैं, तो यहां पर मैं बता रही हूँ लेकिन जो इंपोर्टेंट है वो है सरकारी पत्र अर्थ सरकारी पत्र परिपत्र और सूचना इसमें सिर्फ आपको एक किसी टॉपिक पत्र लिखना नहीं आएगा आप पुराने पेपर जो आपके पास हो किताबों में या कभी हम एक्जामपल भी जो पढ़ाते वक्त डालेंगे तब आप देखेगा पुराने आए हुए पेपर में कि सिर्फ यह पत्र ऐसे ही नहीं पूछते कि आपको इसकी परिभाशा आनी चाहिए उसके बाद उस पर आपको जो है उसमें क्या चीजें ध्यान में रखनी कभी-कभी वैसे भी प्रशन आते हैं कि आप उसके बाद एक आता है कि आप उधारन दीजे आप उसका प्रारूप तियार करिए तो ये चीजें हैं पत्र आपको ऐसे त्यार करना है कि आपको उस पत्र की जो भी पत्र है पूछा गया है परिपत्र पूछा गया है यादी सूचना पूछी गई है उसके बारे में आपको एक एक ऐसी परिभाशा लिखनी है जो उसको पूरी तरह से एक्स्प्लेइन कर सक कि इसका क्या आशर है और उसके बाद आप उसके एक प्रारूप को त्यार करेंगे और एक उधारन त्यार करेंगे कई बार आयोग जो प्रेशन पूछता है वहाँ पर वो सिचुवेशन दी होती है वो आपको एक सिचुवेशन देते हैं कि आप किसी पद पर हैं और आपको क खुद को उस पत्र पर मानते हुए लिखना है वो पत्र या वो परिपत्र जो भी उस समय पूछा गया है तो ऐसे प्रश्णों की भी हम प्राक्टिस यहां पर करेंगे उसके बाद जो थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है वो है मुहावरों का क्योंकि यह कहरी करते हैं 30 में साथ माक्ष हमने शायד बताया निए पत्र यह लेते जो nenhuma का कि जो कि दुम हावरों का करते हैं तो मुहावरे भी इसमें दो तरह से पूछे जाते हैं दो तरीका है इसमें एक दो यह पूछा जाएगा विशुत है इसका अर्थ किया है और दूसरा उससे related आपको एक sentence बनाना होता है तो दिक्कत कभी कभी कहां पर आती है कि मुहावरा आपने सुना होता है पर आप उसका क्योंकि अर्थ आपको सिर्फ कुछ शब्दों में देना होता है याप जादा से जादा एक लाइन का उपयोग कर सकते हैं अर्थ को सपष्ट करने के लिए उससे बड़ा अर्थ तो नहीं होना चाहिए अर्थ आप तीन से चार शब्दों में ही लिखना होता है तो अगर आप क्या होता है कि हमने सुना है मुहावरा सुने सुनाया होते हैं आम बोल चाल भाशा में हम इस्तेमाल करते हैं लेगिन अब हम उसे वहाँ पर अर्थ लिख नहीं पार रहे होते हैं उन दो-चार शब्दों में तो यह प्राक्टिस हमें घर से करके जानी हो और य देवन आपका होता है और भी चीजे पढ़नी भी होती है तो वो भी दिमाग में होती है तो वहां पर आप तुरंग थे लिखें इससे बहतर है कि आप here से प्रैक्टिस करके जाएं पढ़ के जाएं विडियो से सुनके जाए तो आपको जहें वो दिमाग में रहेंगी अच्छे यह मुहावरे ना 10 होते हैं Each marks 3 Per question 3 marks होता है तो भी समस्या क्या है कि यहाँ पर यह 10 जो questions आते हैं मुहावरों के वो हमेशा ऐसे नहीं होते जो आपने सारे के सारे सुने हुए होते हैं यह सब आपको पता होते हैं यह वैसे तो वही उठाए जाते हैं जो उत्तर प्रदेश में आम बोलचाल की भाशा में इस्तमाल होते हैं काफी कुछ आपके सुने हुए होते हैं पर सारे के सारे नहीं ऐसे होते हैं आयोग यह चाहता भी निंग कि आपको सारे पेपर आता हो और आप बिल्कुल A-2-Z सब कुछ करके बैठ जाए नहीं तो इसलिए कुछ ऐसे होते हैं जो कि वो एकदम नया कुछ लेके आते हैं किसी एक पूरवांचल का उठा लिया या कही नहीं ऐसी जगे से उठा लिया जो कि नहीं सुना हुआ होता है ज्यादा तर लोगों ने तो ऐसे मुहावरों को लिखने के लिए उसमें हमें ज्यादा समय नहीं लगाना है ज्यादा हमारा फोकस वह होगा जो कि पहले के पेपर में आ चुके हैं प्रीवियस येर पेपर मे कावर किये हुए है आयो की तरफ से पूछे गए पेपर में आये हुए हैं तो हमें उन्हें नहीं छोड़ना है और इसमें से कम सकम साथ से आठ तो आप अटेम्ट करी लेंगे वो दो एक ऐसे डालते हैं जो कि आप उसी समय सुने होते हैं तो इसलिए मुहावरा को लेकिन बह कि ही आपको बनाने होंगे तो उन वाकियों पर भी काम करेंगे हम ताकि आपको वहाँ पर आसानी हो और आप इतने तो कम से कम अटेम्ट कर ही लें अच्छे से तो अगर आप इतना करते हैं तो आप एक अच्छा स्कोर टच करेंगे जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा आप पेपर है और यह इन्हों ने गद्यांश वहां पर प्रेजिंट दिया था उस पेपर में तो आपके भारती है मनीशा ने कला धर्म दर्शन और साहित के शेत्र में नाना भाव से महतपूर्ण फल पाए हैं और भविश्व में भी महतपूर्ण फल पाने की योग्यता का है वह दे चुके हैं आप देखिए कि एक साधारण हिंदी की भाषा और ज्यादा तर ये जो पैसेज उठाते हैं वो साहित से या कला से या ऐसी ही किसी चीज से उठाय हुए होते हैं तो आयोग को ऐसे टॉपिक्स बड़े आसान लगते हैं शायद तो वो इससे ही उठाता है सबसे बेस चीज क्या है इसमें कि ये पेपर ऐसे जिस पैटर्न में हम दखा रहे हैं या जिस पर हम पैटर्न की बात करें ये ऐसी आता है इसमें बहुत ज़्यादा च्छाड करता नहीं आयो ना इसमें बहुत ज़्यादा बदलाव आता है तो ये समझ लीजे आपके ल इसको प्लस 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 बीस वालब सोगे शोना applies x方 बैसे से उकांक ब भय तो-ई-आइन होने सब्सक्राइब कर दिया खरें तो यहां पर जो इन उनने क्वेशिन पूचा है यह यह आप देखेंगे तो यह है इस a पैसिज से स्बस्राइब // रिएटडило समूची जनताओं को समान धरातल पर खड़ा करना किस प्रकार संभव है आप ये जब हम अब आगे के गद्यान सौल करेंगे तो हम कोशिश करेंगे कि देखें कि हम कितना अच्छा तरीके से आंसर निकाल सकते हैं तो देखें इसमें हम आपको करना ये है कि सबसे पहले दो य जिनके ऐसी गलतियां हो रही है उनको प्राक्टिस शुरू कर देनी चाहिए थोड़ी थोड़ी अभी बिल्कुल शुरू कर देनी चाहिए प्रिलिम्स को हुए हो चुके हैं काफी दिन तो अब मेंस की तियारी में लगने का टाइम आ चुका है तो जिनका हो रहा है या जि प्रेक्षिन बनाते हैं यह इसी पैसेज से रिलेटेड होते हैं समुची जनता को समान धारातल पर खड़ा करना किस प्रकार संभव है यह आपको पैसेज में जवाब रीड करेंगे तो आपको सेक्षिन अंडरलाइन करेंगे और वहां से लिखेंगे दस मार्क्स का है इसक आप से कितना लिखना होता है उस पर हम बात करेंगे दूसरा है कि प्रथम रेकांखित अंच का क्या आशय है यह इस तरह की प्रेशन आते हैं कि वह पैसेज में आपको ना कुछ ऐसी लाइन होंगी जिनको वह अपनी तरफ से रेकांखित करके देंगे तो उसका व्याख्य करेंगे उसके बाद दूतिय अंच का विश्दी करन कीजिए विश्दी करन का भी अर्थ अब इन्होंने शब्द यह डाल दिया है तो ऐसा कुछ नहीं है कि यह कुछ नया निकाल के लाए हैं इसका भी अर्थ इलाबरेट करना इंगलिश में जो होता है वही है आपको इसक आपको जादा लिखना है और यह इन्होंने एक इसी पैसिज से रिलेटेट क्वेशन पूछा है जो कि आप जब कि पैसिज कई बार पढ़ेंगे यह क्वेशन पढ़ेंगे फिर पैसिज पढ़ेंगे और वो सेक्शन जहां पर इस चीज को मेंशन किया गया है उसको नोट क यह आपको वहां से मिल जाएगा जवाब जवाब वहां से मिल जाएगा लेकिन आपको वहीं से उठाकर अपनी कौपी में नहीं लिखना है क्योंकि आप इतने तो हैं कि आप एक अच्छा आंसर पर फॉर्म कर सके आयोग भी आप सी यही एक्सपेक्ट करता है तो इसलिए इसमें आपको समझना वहाँ पर है कि जवाब है क्या और फिर अपनी भाशा में एक अच्छा सा उत्तर त्यार करना है दूसरा ये एक आया हुआ आयो का एक दूसरा इसी साल के पेपर का ही है ये पेपर से आए ये दो हजार अठरा का है या फिर ये सब हम अभी आगे देखे जब पुराने पेपर को हम सॉल्व करेंगे तो ये शारिक श्रम से मनुष्य को संतोष तो मिलता ही है उसका शरीर भी स्वस्त रहता है ऐसा ही एक पैसिज है बहुत बड़ा पैसिज ये नहीं देते हैं और इस से रिलेटेड यहां पर ये प्रेश्न है तो यहां पर इन्हो यानि कि साथ नंबर एक बड़ा हिस्सा गध्यांच जो है कबर करता है तो इसमें देखिए ये आयोक का ना एकदम ऑथेंटिक पैटर्न है जो वो कई सालों से फॉलो गर रहा है सबसे पहले वो उस गध्यांच का शीरशक पूछते हैं शीरशक में क्या ध्यान देना है इस सब पर हम आगे आने वाले वीडियो में बात करेंगे जब हम गध्यांच के बारे में और समझेंगे और पढ़ेंगे दूसरा है ये जो प्रेशन है कि उप्रलगित गध्यांच के आधार पर श्रम का महत्वस पष्ट कीजिए तो ये आपको उसी गध्यांच में जो भी संग्षेपड कीजिए बीस मार्क्स का ये गवेशन आता है तो ये बहुत जरूरी है संग्षेपड की प्राक्टिस बहुत जरूरी है ये आपको घर से ही कुछ दो चार संग्षेपड लिख के जाना होगा कुछ हम भी यहां पर डिसकस करेंगे कि इन में इसको लिखते वक कि इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कितने शब्द होने चाहिए कैसे लिखना है और कुछ एक जो प्रिविस यहर के पेपर में आयोए संग्षेपड है मुझ पर भी बात करेंगे तो इसको ना प्राक्टिस की बहुत जरूरत है ये आपको लिख के जाएं ये आपके लि वीडियो ने अब यह हम बात करते हैं जो हमारा दूसरा फोकस एरिया है वह है पत्र लेखन का ये पत्र लेखन वाले दो पत्र जैसे कि मैंने बताया था बीस माक्स का है और इसमें देखिए यहां पर इन्हों ने इस साल ये आपको ये कुछ बढ़िया सा पत दे दिया है क हम उधारन लिखते हैं तो वो अलग तरीके का होता है इस पर हम आने वाले वीडियो पे जब पत्र वाला वीडियो बनाया जाएगा आपको दिया जाएगा तब उस पर बात करेंगे ये दूसरा देखिए ये है जहां पर सरकारी और अर्ध सरकारी पत्र का अंतर पश्ट कर करते हुए अर्ध सरकारी पत्र का एक उधारन दीजे तो जैसे कि मैंने पहले बताया था कि हमें परिभाशा भी तयार करनी है उसका प्रारूप तयार करना है और एक उधारन तयार करना है तो यहां पर देखिए वही काम आ गया हमें मारे पास इसकी परिभाशा है और अर् सपश्ट किया उसका उधारन भी लिख दिया और एक अलग से सरकारी पत्र का उधारन लिख दिया यह सारी चीज़ें हम यहीं से तैयार करके जाएंगे ताकि वहां पर हमें ऐसा कुछ नयाद ना लगे क्यूंकि जो हमें पता है कि पत्र इनी सारे टॉपिक्स पही आता है वह परिपत्र पूछते हैं या फिर तार पूछते नहीं है परिपत्र पूछते हैं या दिस उचना पूछते हैं या सरकारी पत्र या अर्द सरकारी पत्र तो जादा तर इनी चारों से आता है कारयाले आदेश भी कभी कभी पूछ लेते हैं पर ये चार मेंली यही चार आते हैं दूसरा जो हमारा focus area जो हमने तीसरे की बात की थी वो थी मुहावरो वाली अब आप देखे ये दस मुहावरें पूछे गए हैं ये हर एक तीन माक्स का है और इस वज़े से ये तीस माक्स का question बनता है जाके तो ये काफी important बन जाता है आप इनको पढ़ेंगे तो ये ज्याद कैसे present करना है उस पर बात हमें यहां करनी होगी और ये आपको याद भी करना होगा इसलिए जिनको भी ये paper पहली बार दे रहे है में बधाई हो उनको पहले तो और जो भी है जिनको इस section में marks काम आ रहे है उनको ये पढ़ना शुरू कर देना होगा ताकि वो याद रहे उ पर उसको लिखने में दिक्कत ना हो और वाक ये भी बना पाएं आप ताकि तीस में से आप अच्छे से अच्छा score कर सके चौबिस पच्चेस शायद 26 तक भी तो ये तो बहुत अच्छा score हो जाएगा आप बिलकुल जो है कोशिश करेंगे तो ऐसा हो सकता है तो आप देख गट-गट का पानी पीना इसका अर्थ होता अनुभवी होना तो हमें कई बार ये सुना तो है गिया रहे हां हमने गट-गट का पानी पिया लेकिन उसका उस वक्त लिखते वक्त की इंतम इग्जाक्ट जो शब्द इस पश्ट करें उसका अर्थ वो याद नहीं आता तो य यह सारी चीज़े हमें यहां से ही प्रैक्टिस करके जानी है यह कुछ मुहावरे हैं जो कि किसी साल आये थे शायदे 2017 का ही पेपर है या ठारा का है धाक के वही तीन पात अंधे के हाथ बटेर लगना अच्छा कुछ ऐसे मुहावरे हैं जो रिपीट भी होते हैं तो हम जब प्रिवेस येर के पेपर करेंगे या आप जब आपके पास प्रिवे इंटिक सोर्स होते हैं कुछ किताबे हैं वाकि हम जो यहां पर डिसकस करेंगे उससे आपका ये सेक्षिन तयार हो जाएगा तो उससे जो है आप काफी कवर कर सकते हैं प्राक्टिस आपको लेकिन खुद करनी होगी जो की आपको मंदत करेगा अब हम बात करते हैं कि और कि से नेकियां जिस पर हमने देखा कि आपका फर नेकिन बहुत इंपोर्टिंट है किसे प्रक्त का अलगे वह सुधिANE के hen दो कौक्षिए को जाए बात बाइस पांच अлись heartfelt घृचकिन. वाक्यों को शुद्ध कीजे और ये आपको पांच नमबर के आते हैं तो इसमें क्या नियम फॉलो होते हैं क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यार में रखनी होंगी ये सारी प्राक्टिस आप जब करेंगे तो ये क्वेशन आराम से वहां पे होंगी ये बहुत आसान पूछे जाते हैं कि शिवा औरोमा आज मेरे घर आएगा और ये आपको पड़ने पर ही समझ में आ रहा कि इसमें गल्तियां के तो जब भी आप पढ़ेंगे शिवा और आज मेरे घर आएगा तो बस आपको वहां पर और इसको शुद्ध करना है और इसका जवाब लिखना है आप話 पराम से इसको माक्स मिल सकते हैं आपको पूरे-पूरे यह देखेगे यह भी जो है शुद करने के लिए आते कभि आयो बाधिय देगा और वह दस नंबर के होते हैं कभी इस तरह से बना देता है यहां पर आशिरवात देखिए यह गलत लिखा हुआ है बस आपको इसको कैसे सही से लिखना है यह लिखकर पूरे पूरे नंबर ग्याद करनें अब यह सारी प्रैक्टिस हम यहां पर भी करेंगे आप पुराने पेपर देखिए पुराने पेपर में भी आप सॉल्व करेंग तो आपको यह जो बरतनी की गलतिया हैं जो लिखने में मात्राओं की गलतिया है ऐसा ना हो बहतो का सब ध्यान रखना है वहां भाई भी भी एक अत्रित हो गई अब इसमें शुद्ध करना है आपको और बस एक सेंटेंस वहांपर नोट डाउन करना है कोई टिक करने वाला objective पर ये है नहीं कि वहाँ पर आपको चार दिये हुए option आपने टिक कर दिये ये आपको पूरा-पूरा sentence वहाँ लिखना होगा है इसलिए लिखने की practice आपको करनी ही होगी ये जो आगे को कुछ section है उसमें उपसर्ग और प्रत्य भी आता है आपने syllabus आगे देखा है उपसर्ग और प्रत्य की भी इस तरह से शब्द दिये होंगे और आपको इसका जो है पहले तो ये पहचान करनी है कि इन में से कौन सा उपसर्ग है और कौन सा प्रत्य और उससे एक-एक शब्द की रचना करनी है ये भी दसमाक्स का आता है और दूस दूसरा exercise जो आती है वो है विलोम शब्द की विलोम शब्द आपको पढ़ने होंगे आप सारे तो नहीं कर पाएंगे कुछ जो है जैसे रिजु का वक्र ये कई बार पूछा जाता है पहले कई बार पूछा गया है समिश्टी ये भी पहले आ चुका है समिश्टी का विश यह सारे शब्द जो है आपको याद करने करने होंगे यह बार बार पढ़ने से अपके प्राक्टिस करने से ही आपको याद рहें तो पूरे दसमीं से दस ना कर पाएं पर हमारी कोशिश रहती है कि हम आठ सात से आठ तो कर लें कम से कम वैसे कुछ लोग होते हैं जिनको पूरे 10 आते पर ऐसा है नहीं कि सब को 10 दस ही पूरे ही आने चाहिए कभी कुछ कुछ शब्द आयों कैसे डालता है जो कि बिल्कुल नहीं होते हैं यह जिनका अर्थी नहीं समझ में आरहा होता है तो उसका विलूम लिखने में दिखकत होती पर ऐगे के और फटेँव की ये अपकिन कुछ भी प्रवा में बातों को तो ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है तो आगे के आने वाले वीडियो पर हिंदी का ये जो पेपर है हम उस पे कैसे cover करते हैं उसमें क्या क्या चीज़े हमें ध्यान देनी है कैसे हमें utilize करना है अपने समय को और कम से कम समय में अपने course को पूरा complete करना है इसमें जादा समय हिंदी में तो नहीं देना है क्योंकि आपको आप जीयस का paper पढ़ना है उसके बाद आपको अपना optional भी पढ़ना है जो कि बहुत है आपको current पर भी देखना है तो बहुत सारी चीज़े होती तो आप Hindi पर बहुत समय तो नहीं दे पाएंगे पर हाँ practice इसकी भी जरूरी है और आपको यह करके ही जाना पड़ेगा ताकि इसका पूरा lab उठा सके कि इस डेर सो marks में कोई scaling तो होनी नहीं है तो आप जितना अच्छा लिखेंगे आपको उतने number मिल जाएंगे तो थोड़ी थोड़ी चीजे सुधार करने से आप एक अच्छा edge ले सकते हैं इस paper में मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो informative लगा होगा और आपकी जो भी suggestions है वो आप निचे comment section में डाल सकते हैं आगे आने वाले videos में हम इसके हर एक section पे जो भी paper में आता है उन पर बात करेंगे उन में क्या क्या साब धानिया रखनी है हमें और विलोम या मुहाबरे उन में कौन-कौन से शब्द हैं जो की ज़्यादा तर आते रहते हैं और standard books में हैं वहाँ पर उनके explanation और उनके अर्थ और सब चीजों पर बात होगी तो thank you so much जैहन आप कोई वीडियो informative लगा हो तो please like, share and comment thank you